ओम नमाह सिवाय हर हर महादेव नमस्कार घरेल उप्चार में आपका स्वागत है आशा करता हूँ कि आप लोग भी अच्छे होगें आप लोगों के असिरबाद से मैं अच्छा हूँ तो मित्रों आज हम एक ऐसा उपाय दे रहा हूँ जो ढूणने से भी नहीं मिलने वाला है इस उपाय से जन्मों जन्मों की गरीबी फू मंतर हो जाती है और जन्मों जन्मों के पाप नश्ट हो जाते हैं और जीवन की कोई भी इचाएं अधूरी नहीं रह जाती ये के करके सभी इचाएं जीवन में पूरी हो जाती कोई कश्ट नहीं कोई परसानी नहीं यह इतना सक्ति साली उपाय है मात्र सोते समय तीन बार बोल देना है अगर आप प्रत दिन इस नाम को बोलते हैं और चालीस दिन तक कर देते हैं फिर देखें इसका चमक का आपका जीवन का कोई इच्छा अधूरी नहीं रह जाएगी तो साथियों यह एक ऐसा नाम है और पुराणों में इसका इतना विवरण है कि इसमें हम जितना भी बताओं सब छोटा ही पड़ेगा यह सकती साली नाम है इसके लिए हम विडियो में उतना नहीं बताओंगा कहों कि विडियो बड़ी लंबी हो जाएगी तो अगर आप चाहते हैं कि हमारे जीमन में हर इचाएं पूरी हो इचाएं कई तरह की होती है धन, संपती, नोकरी, बैपार, साधी, तत्रूओं से परिसान कई तरह की होते हैं मित्रों तो जो भी इच्छा है आपका, इच्छा रख कर भी बूल सकते हैं, नहीं भी इच्छा बोलकर रख सकते हैं, अगर नहीं इच्छा बूलते हैं, तब भी आपका होना ही होना है तो मित्रो इसके लिए कोई दीनवार की जरूरत नहीं है किसी भी दीन से आप जपना चालू कर सकते हैं चाहें इच्छा रखके चाहें बिना इच्छा का फिर भी आपको चमतकार उतना ही मिलेगा और ततकाल मिलता है आज से चालू करिए कल से फायदे नजर आ जाएंगे यह बिफल नहीं होता है तो मित्रो इसके लिए रात्री को सोते समय सोने से पहले इस नाम को तीन बार बोलकर फिर सोयें लेकिन बोलने से पहले अपने आत्मा को एक कदम स्वक्ष पवित्र करें और भगवान बिशुन का ध्यान करें और उसके बाद फिर यह तीन बार बोलें तो मित्रो आप देखेंगे सुबही आपको फैदा नजर आएगा और रात्री में इतनी अच्छी गहरी नीद आएगी कि आप ऐसा नीद कभी भी आपको नहीं मिला होगा और मित्रो जो भी मनोकामना रखके करेंगे तो मनोकामना पुरु होने से पहले ही रात्री में सोपन के माध्यम से आपको मालुम हो जाएगा कि हाँ आब हमारा होने वाला है किसी न किसी माध्यम से वो आपको सपन में मालूम हो जाएगा चाहे कोई भी मनुकाम ना हो तो मित्रों चलें सबसे पहले वह हम जो चार नामों को बोलना है उसको दिखा दिए तो मित्रों देखिए यही वह चार नाम है सनक, सनंदन, सनातन, संत कुमारा, चक्र सुदर्शन है रखवाला तो मित्रों यही वो नाम है इस नाम को अगर सरधा विश्वात से आप करते हैं तो हकीकत में मैं कह रहा हूँ कि जीमन में आपको एक से बढ़कर एक चमतकार आपके हाथों से होगा और देखने को भी मिलेगा जीमन की कोई इछाएं अधूरी नहीं रह जाएगी इसके अंदर इतना ताकत भरा हुआ है यह कोई आसान नाम नहीं है तो मित्रों आप इसको जरूर करें और मैं बार बार एही कहता हूँ कि निरास नहीं होना चाहिए क्या पता की से उपाय से आपका किसमत चमक जाए आप लकी बन सकते हैं तो आप निरासा को दूर रखें कोई भी बढ़िया बढ़िया उपाय मिलता है उसको करें विश्वास से करें विश्वास ऐसा एक चीज है कि पत्थर में भी प्राण उठ्पन हो जाता है तो मित्रों यह जीमन की सारी कष्टें बधाएं मुसीबत को दूर करने वाला पाप भी नस्ट हो जाते हैं तो इस उपाय को करके आप अच्छा लाभ को उठा सकते हैं तो वीडियो के कमेंट बक्स में जैस सिरराम जरूर लिखें इस वीडियो को देखने के लिए मैं धन्यवाद देता हूँ तो इस वीडियो में इतना है और हमें दीजिये इजाज़त नमस्कार